bhagalpur जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन शुक्रवार को जगदीशपुर पहुंचे, जहां डीएम ने खेत में जाकर कतरनी धान की क्रॉप कटिंग की और तैयारी के बाद धान की उपज के बारे में जानकारी ली। इस दौरान धान की क्रॉप कटिंग कर उसको तैयार कर वजन भी किया गया, जिसमें 50 स्क्वायर फीट की भूमि में धान की क्रॉप कटिंग से 16 किलो 470 ग्राम धान प्राप्त हुआ। वहीं इस दौरान जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन ने किसानों के लिए चेक डैम बनाने का आश्वासन दिया, जबकि इसके लिए डीएम ने video को भी दिशा निर्देश दिया। इसके अलावा जगदीशपुर पेट्रोल पंप से 50 मीटर की दूरी पर स्थित राइस मिल के गंदे पानी के दुर्गंध और लोगों की परेशानी की शिकायत भी डीएम से की गई, जिस पर डीएम ने कहा कि इस तरह की सभी समस्या का समाधान video के स्तर से किया जाएगा। मौके पर जिला कृषि पदाधिकारी अनिल यादव, प्रखंड विकास पदाधिकारी रघुनंदन आनंद, प्रखंड कृषि पदाधिकारी अभिषेक कुमार, आत्मा के उप परियोजना निदेशक प्रभात कुमार सिंह समेत कई अधिकारी और कर्मी मौजूद रहे।
सिंचाई के लिए अभी आप लोगों ने जैसा सुना कि जो चानन नदी में डैम वगैरह बनाने की बात है, तो उसमें हम लोग सरकार को, विभाग को प्रस्ताव भेजेंगे, वो उच्च स्तर पर निर्णय होना है। जो जिला स्तर पर हम लोगों के लेवल पर होना है, जो डाढ़ यहाँ पर है, जो सिंचाई का स्रोत है, उसमें मैंने मनरेगा के पीओ को बोला है कि वो देख लें, जहाँ मरम्मती की आवश्यकता हो, जहाँ जीर्णोद्धार की आवश्यकता हो, उसको हम लोग अगले महीने शुरू करा देंगे। उस संबंध में डीडीसी को भी इसके पर्यवेक्षण के लिए इसको बोला जाए।
bhagalpur टीएनबी कॉलेज के प्राचार्य डॉक्टर संजय चौधरी के 5 वर्ष के कार्यकाल पूरा हो जाने के बावजूद उनका स्थानांतरण नहीं करने को लेकर छात्र राजद के कार्यकर्ताओं ने विरोध जताया है। शुक्रवार को टीएनबी कॉलेज स्टेडियम से विश्वविद्यालय प्रशासनिक भवन परिसर पहुंचे छात्र राजद कार्यकर्ताओं ने प्राचार्य के खिलाफ जमकर हंगामा किया। प्रदर्शन कर रहे कार्यकर्ताओं ने कहा कि वित्तीय अनियमितता समेत विभिन्न मामले के दोषी टीएनबी कॉलेज के प्राचार्य संजय कुमार चौधरी का 5 वर्ष पूरा हो गया है, लेकिन अब तक उनका स्थानांतरण नहीं किया गया है। साथ ही मामले को लटकाने के उद्देश्य से विश्वविद्यालय की कमेटी गठित करने और कमेटी में प्राचार्य के कारण दूसरे विश्वविद्यालय के कुलपति को सदस्य बनाने के खिलाफ भी छात्र राजद के कार्यकर्ताओं ने आंदोलन किया और जल्द ही इस मामले में सख्त से सख्त कार्रवाई करने की मांग की।
टीएनबी कॉलेज के प्राचार्य संजय चौधरी के खिलाफ, भ्रष्टाचार के खिलाफ कुलपति ने उनको सारी तरह से उसको बचाना चाह रही है। उनका कार्यकाल 5 साल 5 DECEMBER को ही हो गई। उनके बाद भी उनको आज तक टीएनबी कॉलेज में कौन प्राचार्य है ये भी पता नहीं चल रही है। संजय चौधरी का 5 DECEMBER को ही कार्यकाल खत्म हो गई। आज पता नहीं है कि विश्वविद्यालय प्रशासन कान में तेल दे करके किस प्रकार से सोई हुई है।
Pirpainti प्रखंड के हरिनकोल पंचायत अंतर्गत वसंतपुर और कुछ बन्ना मध्य विद्यालय में 8 दिनों से मध्याह्न भोजन चावल की आपूर्ति के अभाव में बच्चों को खाना नहीं मिल रहा है, जिसको लेकर हरिनकोल पंचायत के मुखिया दीपक सिंह ने पंचायत के ग्रामीणों के साथ अनियमितता के खिलाफ शांतिपूर्ण धरना प्रदर्शन किया। इस दौरान उन्होंने विद्यालय को जल्द से जल्द चावल की आपूर्ति कर MDM को सुचारू रूप से चालू करने की मांग करते हुए कहा कि पिछले 8 दिनों से मध्याह्न भोजन नहीं मिलना गंभीर मामला है। वहीं इस संबंध में शिक्षिका रेवती रानी का कहना है कि स्कूल में MDM की आपूर्ति पिछले 8 दिनों से नहीं की गई है, जिससे बच्चे को भोजन नहीं मिल पा रहा है, जबकि आवंटन को लेकर वरीय पदाधिकारी को प्रत्येक दिन रिपोर्ट भी भेजी जा रही है। उन्होंने कहा कि चावल का आवंटन मिलते ही पुनः MDM सेवा बच्चों के बीच सुचारू रूप से शुरू कर दी जाएगी। मौके पर मीरा देवी, रूपा देवी, मनोज तांती, रोहित तांती समेत सैकड़ों की संख्या में विद्यालय के छात्र छात्रा मौजूद रहे।
ये देखिए रे सर के बच्चा बुतरू ढंग से पढ़ाई नहीं हो रहा है, दिन भर खेलता उलता है।
खाना पीना कितना दिन से नहीं?
खाना हुए था आज कई दिन से नहीं मिल रहा है, बच्चा बुतरू के खाना एकदम नहीं मिल रहा है, भूखे प्यासे रहता है।
ऐसे और पहले समस्या थी फिर या फिर ये हाल फिलहाल में समस्या है?
नहीं, समस्या तो सब दिन चलिए रहा है ऐसे सर, कोई गारंटी।
सब दिन चले।
वो तो रोज जाता है ना कि आज खाद्यान्न है कि नहीं, वो तो रोज जाता है। लाभान्वित बच्चे जैसे ही खाद्यान्न खत्म होता है सूचना चला जाता है,
तो जैसे पिछले शुक्रवार को जो है दिखा दिया गया, कितना दिन पहले दिखाना होता है?
दिया दिखा दिया गया है। हाँ,
मान लीजिए अगर आज खत्म होने वाला है तो कितना दिन पहले बताना होता है खत्म हो गया?
चावल ऊपर से आवंटन होता है और रोज का रिपोर्ट जाता है, रोज रिपोर्टिंग होता है।
रोज रिपोर्ट दिया जाता है।
जी।
ठीक है, वो तो विभाग ही जानेगी कि कब तक आएगा।
माइनस में कितना उस पता होता है।
जैसे बंद रहता है चावल तो मेरे यहाँ कभी भोजन बंद नहीं।
bhagalpur डाक प्रमंडल अंतर्गत बांका के खैरा शाखा डाकघर से लाखों रुपए के फर्जीवाड़े का मामला सामने आया है। इसको लेकर खैरा के प्रताप नारायण सिंह ने डाक अधीक्षक आरपी प्रसाद से मिलकर मामले की जांच विभागीय स्तर से कराने की मांग की है। वहीं इसको लेकर पीड़ित सीनियर सिटीजन ने बताया कि उन्होंने खैरा डाकघर में खाता खुलवाया था और इसमें उन्होंने 6 लाख की राशि जमा कराई थी और अब जब मैच्योरिटी का समय पूरा हो गया तो वो अपने पैसे लेने डाकघर गए, लेकिन वहां जाने पर उनके खाते से संबंधित कोई जानकारी नहीं मिल रही है। इधर डाक अधीक्षक आरपी प्रसाद ने कहा कि रुपये के गबन से जुड़ा मामला सामने आया है और इसके विभाग के स्तर पर विजिलेंस जांच कराई जाएगी। उन्होंने कहा कि जांच रिपोर्ट आने के बाद जो सच्चाई सामने आएगी उसके आधार पर आगे की कार्रवाई की जाएगी। डाक अधीक्षक ने कहा कि खाता खोलने वाले डाकपाल रजनीश कुमार से इसकी जानकारी ली जाएगी, जिसके बाद पैसे के गबन से जुड़ी समस्या का समाधान जल्द ही कर दिया जाएगा। साथ ही कहा कि रजौन थाना क्षेत्र का मामला होने के कारण इसकी प्राथमिकी भी वहीं दर्ज कराई जाएगी, जिसके बाद जांच रिपोर्ट के आधार पर पीड़ित को न्याय मिल सके। वहीं इस तरह के मामले के सामने आने से जहां डाकघर के आम खाता धारकों के मन में विभाग के प्रति कई सवाल खड़े होने लगे हैं, विभाग के अधिकारी भी इससे सख्ते में आ गए हैं।
पासबुक तो ओरिजिनल ही था।
जी।
एक पासबुक का मैच्योरिटी जुलाई में हो रहा है, उसमें आप ले लीजिएगा तो आपको पैसा भी मिल जाएगा।
हम्म।
तो 2-4 महीना पहले काहे के लिए लीजिएगा?
हम्म। हम्म।
कहे चलो यो ठीक है, जब इतना दिन जमा आई है तो जुलाई में लेंगे इस।
जुलाई में पता चला कि एंट्री नहीं है, उसके बाद
तो फिर
तो डाक अधीक्षक यहाँ अधीक्षक साहब के पास जब आए, यहाँ आ जाए, आज क्या हुई?
तो ये तो आ जाएगा, आ जाए, इसके पहले हम नहीं आए।
पुलिस भी यहाँ थी, क्या हुई? कंप्लेंट किए थे इसका ना?
हमने तो यहाँ पर इनके पास पुलिस में हमने,
इनके पास लिखित कंप्लेन किए।
हाँ, हम तो पहले विभागीय न करेंगे।
हाँ, तो उसके
हाँ।
हाँ यार, यह मामला जो है सर FIR के द्वारा रजौन थाना में किया जाएगा और हो सकता है कि हम लोग बताए हैं प्रताप नारायण सिंह को कि आप FIR खुद भी कीजिए, तो अगर वो करते हैं तो ठीक है, नहीं तो विभाग द्वारा किया
विभाग द्वारा निश्चित होगा, विभाग के द्वारा FIR।
जाएगा। और रजनीश जी जहाँ तक जितने दिन तक उस डाकघर में काम किए हैं उनकी पूरी जांच कराई जाएगी।